और ला झीप हो बहुना होगए वह संथ कर रहा हम यह नहीं किसे में टॉपिक इस टॉपिक को सथ करते हो यह होग से क्वांटिटी टेटीटिटिटि आनलिशिस ओफोलीकनद कर रहा है इसमें कि शुक्षब डाते हैं नंद तैंव द स्कूछं करने ही Update कि बोलो किसी को बोलना कुछ दो स्फ एक बार रिपेट कर दिशा आपने चुब का अभी के इस एक ये करना है तुम्हें बहुत इंपर्ण अपीका ये स्पूल में स्कूल में अच्रा जैते हैं कि याद करने तॉपिक ये खुद करने ना लेकिन कि इसमें भी एक बार बताने के बाद ना अच्छे तरह किस हो जाया गया वही क्लास डिअगे आज करेंगा उसके बात मैं पंद्राव के बाद बीच में दो जाए अच्टा अब ना क्वड़ीटिटिटिव और इसमें कुम्ण पता लगा रहे हैं कि कौन-कौन से अलिमेंटर्ट ब्रेजंट हैं और यह पॉटकिसी को सब्सक्राइब नो सिर्ण कर दा शर्टा है तो भांगको सुने पटा लगाना है कि ये अलिमय्ट और निंक पंर में प्रेजन है कि चुन रहा इनका इनके कॉंटिटिडि नहीं न क्वांटीटिटिटिव एनेलिसिस कोई डाउट और नो सर श्रूर अब सार्ट कर रहे हैं कुछ स्वाली परिटिटिटिव इसी में आता है वो भी इसी में हो भी कराओंगा यह के लिए इंपर्ड नहीं बिल्कुल भी मैं दोवारा वो तुमें एंटरंस के लिए इंपर्डडन है उनमें कुछन आते हैं तो हम साट कर रहे हैं qualitative analysis of organic compounds, उसमें हम पढ़ेंगे पहले carbon hydrogen का estimation, carbon hydrogen का estimation तो अब detection of carbon and hydrogen, qualitative मतलब पता लगाना कि कौन सा element present है organic compound में, और quantitative मतलब quantity पता लगाना, इसलिए क्या हो जाएंगे, उसके पर numerical सा जाएंगे, तो कई बार, जैसे 60% chances होता है numerical के, 40% chances theory के, तो इसलिए दोनों ही important है, इसको practical organic chemistry भी भोगते हैं, practical POC नाम से भी यूज करते हैं इसको, practical organic chemistry, समझे है कि नहीं है, तो इसको इसको अब प्रेक्टिकल organic chemistry, तो इसमें हम पहले study कर रहे हैं, detection of carbon and hydrogen, और याद करना है साथ-साथ, मैं एक मिनटे टाइम दूँगा भीच में, फिर मैं सुनूँगा तुमसे, इसको याद कर ले न, साथ-साथ इसको, और daily chapter को बोलना, 7-8 दिन तक लगतार मन में, पूरा पढ़ने के बाद, तो मैं याद हो जाएगा अपने आप, नहीं तो समय पर भेचना, carbon hydrogen तो हो गई, और याद कर्ड़न पाण के साथ, किस से पास करेंगे, तो कार्बन जो है वाक्सिराइज हो जाएगा CO2 में और COO रिडिउस हो जाएगा CO2 के अंदर जाद करना साथ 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 में CO2 साथ में क्या मिल गया CO2 के लिए समने टेस्ट पड़ा हुआ है CO2 के लिए समने टेस्ट पड़ा हुआ है CO2 CO2 गैस टंस लाइम वटर मिल कीagem मोर्ट से पास करेंगे इसको तो तो मिल्की हो जाएगा सी है homogeneous है यह मला प्रेस्वेट बन गया क्या हो गया मिलकी हो गया co2 गैस टंस लाइम वाटर मिलकी ते लिए प्लस प्लस और गैस करेंगे तो यह सॉलिवल हो जाएगा यह तो यह पॉइंट द्हान पने लिख रहा हूं आपके मिल्की ने प्रेस्ट बन गया लाइम वटर से पास किया तो मिल्की हो गया कोई डाउड किसी को सरी जो कार्बन आपने लिखा है और गनी कंपाउंड है यह करेंगे फिर चेक करेंगे को कोई भी चीजा कर रहे है तो यह आ गए हाप पर पहला मैं ने बताती तुम्हें दूसरा अब हाइडरोजन का अश्क्रिंपिशन इसी के अंदर हीडरोजन अगर हाइडरोजन प्रेसे प्रेजिए तो टू एच के लास क्यू तो क्यूत कि अप्प्रिकिंट सी प्लाइज से पास किया तो गई-जू के लगाना है तो बहुत अप्ते असान तरिका सबको पता है कॉपट अपर जैसे की ड्रॉप वाइज-पानी पानी गरता है तो वाइट होता है वह घूलो इस फीडों से फॉर वट नोट यह यह याद रखना तो अगरे यह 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 जो लिखा है ने यह जैसे इसको पर रॉप आइस पानी किरेगा तो भी तो ब्लू करके हो जाएगी तब यह ब्लू कलर होती है अदर्वाइज यह वाइड कलर की सॉल्ट होती है समझें कि नहीं है और इसका भी डिटेल में रिजन है 12th क्लास में कि एश्टू और लीगेंड साने से अब यहां पर तीसरा केस हमेशा ना मैं आगे प्रॉब्लम क्रेट करेगा अगर अगर सल्फर प्रेजेंट है तो वह टेस्ट में क्रेट करेगा समय पता होगा एस प्लस tö is to mehr एस प्लस सी ऐओ क्या मिलेगा इस में आप साटो सी मिलटू यर्ट ऊप्लस इस केश में कोपर फ्लस टू से वन में जाताँ इसका कि अध़ा रशका ऑन हो इस तो साटश Aa कि नाव दिस गाका अल उल्स हिए अगें डिश्मीन्एंफ डिसअपीर사 नसलीव जब ऑप्षक करते है तो यह कंदा हो जाएगी और यह एकड्ट2 सॉलयिवल हो जाएगा एडूटी नहीं है कि सिइको किसी को कोई डाउट तो नहीं है हाँ सर मेरे डाउट था हाँ बोलो बोलो और जैसे कि किसी ने एक्वेशन दे दिये और अब से पूछा कि बताओ कि किस कि अब कर आगे अब करांगे तब पूला फुला पूला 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 ने के बाद सब्सक्राइब कर रहा है कि इसमें प्लस टू स्टेट होगी और एच प्लस वन में होगा और यह तो बैलेंस ही नहीं हो रहा इस पर अगर हम देखें इस पर अगर यह नूट्रल है तो सब्सक्राइब यह कह रहा था ना अब वो तो कर लिए रजब मेरे से गलती हो गई चलो समझ आगे यहां तक कि नहीं यह सब्सक्राइब यह तो यह अभी एक मिनट लगा के इसको याद कर रहा हो नहीं तो यह सारी जारा हो जाएंगी तो एक मिन लगा के इसको याद कर लो मैंने पेज पर लट रहा हूं पर झाल झाल कि इसर हो गए किसे ने कर लिए है कि कि कर लिए हैं से का अन्साइब अप्र तो अप्लस एसे सॉ टू बनाएगा जिसे लाइब वाटर से पास करेंगे टो मिल्किनेस बनाएगा जो कि को करेगा और जब एक सब्सक्राइब करेंगे तो मिल्किनेस डिसपीर हो जाएगी और वह एक ऐसा कंपाउंड नहीं जो कि सॉलिबल होगा सर्वों कॉंपाउंड है एच और किसी को याद नहीं हुआ है रजात मेरे डिवाइस में हो नहीं सकती सब्सक्राइब नहीं है फीचर हाँ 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 थोड़े दिन सुनाने वाला काम चलेगा इस लिए सब्सक्राइब करके कॉपर और सियोटू को हम टेस्ट कर लेंगे उसमें मतलब लाइं मोटर डाल लेंगे तो वह सीए सीओ त्री देगा और वह मिल्की होगा और उसमें जब पास करेंगे तो सर थी होड़ ट्वाइस देगा वह सॉल्यूबल होगा और मिल्कने गायो जाएगी बिल्कुल सभी बिल्कुल सभी तुट्रेंटेसिक्स को मिलके आया था क्या येस और और को बच्छा रजट फिर देंगे बहुत बड़ी बात है और मेरेको तो मैं का फू है ये स्टेट में फर्स्ट रेंक 10 में कि अधृट मेंट आउर सब्स्टेट में वो फस्ट है आधा फूरा फूरा पूरे कांट में सब्सक्रा चारे ज़ाल सब्सक्रात और तुमना मैं दुमारा नहीं तूना इसके नहीं तो इसके लिए क्योंकि काम बहुत सारा करना भी तरको समझें कि नहीं कि काम बहुत सारा भी चलो खुश नहीं था अच्छा अब यह यह ने बता दिया कार्बन का और हड़ों का स्क्राइट करता है तो वह भी मिल्कीनेस देगा और मिल्कीनेस डिसेपिर भी होगी सेम अब हमें CO2 और इसके तरीके में तुम्हें बता चुका हूं यह कौन दाएगा ग्लास में CO2 और सुटको को डिफरेंशेट करने के तरीके सब बोल सकते हैं सब ने रिडाक्स पड़ा हुआ है कार्बन की मैक्स स्टेट है हां बहुँड और और सर सलफर की मैक्स नहीं है तो सर वह सिर्फ मलब कम वाली स्टेट में जाहेगा तो सर हम उसको मतलब और और तरह नहीं तो दोनों को अगर हम जैसे डाइक्रोमेट आयन्स के पेपर से पास करते हैं और भी तरीके हैं ध्यांता मैं एक दो तरीके बता रहा हूं बहुत है तो इसमें और या औरेंज गैसि जो है इस डाइक्रोमेट आयन्स जो की औरेंज कलर खे थे इसको कर देगा यह green color CR3 plus green समझें कि नहीं या फिर मैं SO2 gas को और CO2 gas को दोनों को pass करता हूँ permanganate की solution से जो की purple color की होती है अगर मैं इससे pass करूँगा तो SO2 gas फिर oxidize होके SO4 to negative बना देगी plus permanganate ions जो है वो colorless हो जाएंगे पर permanganate ions क्या हो जाएंगे colorless purple से colorless कोई डाउट किसी को या और भी तरीके हैं वैसे तो यह आपी बन जाएगा उतना ही करना जैसे F3 plus science से pass करेंगे तो यह F2 plus बन जाएगा brown color के उतने F3 plus science और अभी F2 plus हो जाएगा ग्रीन कलर के दूसरा oxygen हो गया यह भी तरीका है लेकि तुम अभी दो को बैलन्स करो जल्दी से ताकि balancing revise हो जाए like this we differentiate CO2 gas from SO2 gas इस तरह से differentiate करेंगे कोई डाउर तो नहीं किसी को जल्दी से balancing कर दो जल्दी से बैलन्सिंग कर दो जल्दी से ताकि कर दो इस वह में जो वह इसे लगाने होते हैं अलग से वह लगाने ऐसी कर दें डेंग अब रज़त सिर्फ बैलेंस करना आइनिक फ़र्म में अब जल्दी से वह तो हो गये वह दोनों कर लिया है एस अब कर लिया है अब वह नटाइब बैलंसिंग एंग और किसी दर किसी किया तो ऑफसीडेशन स्टेट वादा में जटाना उसी से कर दो सब्सक्राइब यहां से यहां कितने एलेक्ट्रॉंस हैं दो एलेक्ट्रॉंस डाइक्रोमेट से यह छे एलेक्ट्रॉंस आटम बैलंस है तू लगा दो बस यहां पर डाइक्रोमेट्रॉंस की अब ऑक्षिएन देखो शिक्स सेवन थर्टीन ट्वेल वन तो एक हैस्ट्रॉंस दर आएगा और तूएज प्लस कोई डाउट यहीं किया रज़त यहां पर यहां पर यहां पर प्रॉल्म की थी उसको भी दूर कर दिया था तो अब किसी को डाउट यहां तक कोई पर करेंगे यहां से शारट कर रहे हैं अब हम साट कर रहें से डिटेक्शन और नाइटरूजन अब यहीं टिटेक्शन और प्रण इसके तीन टेस्ट पहला टेस्ट कि याद करने हैं खत्व होती कुछ यूको cauliflower ड्राइएटिंग टेस्ट, कैसे बंट है, कोई भी और्रिमपाॉंड जिसमें नैडोजन प्रेजन है, उसमें को हीट करेंगे कोई भी औरनिंग पाउंट ठीसे ने अट्रोजन हीट करेंगे तो जारातर के सिस में बर्निंग-एर या बर्निंग फैडर की स्मेल आइगे तो यह simple तरीका to indicate the presence of nitrogen और निंग पांड कोटेनी nitrogen is heated if burning hair or burning feather smell comes is heated if burning hair or burning feather smell comes that means nitrogen is present कोई डाउड तो नहीं किसी को कोई डाउड तो नहीं किसी को अगर ने उसको हीट किया तो इसके अदर नाइड जो इसके अंदर प्रेजन हो सकता है लिमिटेशन है बहुत सारे compound जैसे हैं जिन में nitrogen होता है लेकिन वो टेस्ट नहीं देख सबजगे कि नहीं लिमिटेशन क्या है many nitrogen containing compounds do not give this test many nitrogen containing compounds do not give this test no sir नेक्स्ट टेस्ट है नेक्स्ट टेस्ट टेस्ट लिखते रहना साथ मैं बोलूंगा ज्यादा लिखूंगा कमी ध्यांकर तो लिखते रहना जरूब नेक्स्ट टेस्ट है soda lime test soda lime पता है न तब को क्या होता है soda lime क्या होता बोलो कोई भी बच्चा समने पढ़ा हुआ hydrocarbon receptor मैं इसके बाद एक फश्ट हाइडो कारवन दी थोड़ा बोत करवा दूंगो तुम्हें school में पढ़ लिए है न बोलो जल्दी नहीं पता soda lime चलो soda lime होता है 3 to 1 ratio of aneo-h or cao यह सबने पढ़ा होगा decarboxylation reaction होती है उसके उन्दर पढ़ा होगा सबने यह 3 is to 1 molar ratio of aneo-h and cao 3 is to 1 molar ratio of aneo-h and cao is called as soda lime और cao का function 2-3 function है इसके एक major function में बता रहो है आपने to keep aneo-h dry aneo जो है वो hygroscopic होता है moisture को absorb करता है तो उसको dry रखना इसका काम होता है cao का काम to keep aneo-h dry हाला कि यह base का भी काम करता है co2 gas को absorb भी करता है reaction के अंदर ताकि reaction forward direction में जाए तो यह soda lime है aneo-h और cao का ratio 3 is to 1 में cao का function to keep aneo-h dry to absorb co2 to ensure completion of the reaction तो यह soda lime होता है अब कोई भी compound जिसके अंदर nitrogen present है कोई भी compound जिसके अंदर nitrogen present है कोई भी compound जिसके अंदर nitrogen present है अगर हम उसको treat करते है soda lime के साथ जैसे मैंने ले लिया urea NH2C1H2 इसको treat किया nao-h plus cao के साथ soda lime के साथ कोई भी compound जिसमें nitrogen present है अगर मैंने इसको treat किया soda lime के साथ smell of ammonia ammonia की जो offensive smell होती है अगर यह आती है then this indicates the presence of nitrogen smell of ammonia indicates the presence of nitrogen कोई डाउट? और यह यह ना smell of ammonia indicates the presence of nitrogen smell of ammonia indicates the presence of nitrogen और अगर किसी compound में nitrogen oxygen attached है या nitrogen खुद के साथ याने अजो compound है वो compound यह टेस्ट नहीं देते है यह इसके limitation वो compound यह टेस्ट नहीं देते है तो यह limitation है इसको हलका साभी तो यह टेस्ट नहीं देते है पहले है यह टेस्ट नहीं सकते है यह टेस्ट नहीं देते है और एक्स्प्रेमेंटल है तो मैं ध्यान पना बढ़े गए पहले टेस्ट डिरेक्शन में मैंने क्या बताया ड्राइटिंग टेस्ट कोई बी और इनक्पाउंड जिसके नदर नाइडिजन प्रेजेंट है अगर उसको हीट करेंगे इसको डिर्टली हीट करेंगे तो बर्निं जिसमें ऑक्सिजन टेस्ट मोश सिंपोरटेंट इसी के नदर यह सबसे इंपनुचल है लेशेंस टेस्ट यह सबसे इंपोर्टट्न है नाय Tran छ司न लेसेंटित स्वृ और है नागे तपरोन और है और सेलुर स्पवर हेलोजन की लिए नाइटरोजन सैल्फ्र हेलोजन ढगा जो आगे मैं एक क्यरिएस्ट क्यारी सोमें अंतर स्मेंध्ल मिस्थ होता है बस और नागे Against इस फोर नाइड्रोजन सेलफर एंड इस फोर नाइड्रोजन सेलफर एंड याद करना मैं साथ सब्सक्राइब तो लेशन चैस्ट ना इसली आते नहीं इसलिए हम क्या करते है एक बनाते है इसमें लेशन चैस्ट इसमें करते का हैं कि जो जो कोलेंड फॉम में इलीमें फ्रेजन इंपांड के इंदर उसको हम क्वेड करते हैं इसमें आइनिक फॉम में ऑई हीटिंग विद्स वीद्सौडियम sodium के साथ heat करके हम जो colon form में यानि strong bond के साथ elements present थे उसको हम कर्वेंट करते हैं किसमें ionic form में ताकि test असानी से हो सके जैसे sulfur present है और अरगने compound में तो sulfur को मैं treat करूँगा sodium के साथ heat करूँगा तो क्या मिल जाएगा na2s समझे कि नहीं है ऐसे ही अगर हेलोजन प्रिजेंट है तो मैं इसको heat करूँगा sodium के साथ तो बन जाएगा यह एस कहां से है from organic compound x कहां से है from organic compound तो क्या मिल जाएगा यह nax प्रिजेंट है तो उसके साथ c भी आता है एने प्लस c प्लस n वह करूड किसम हो जाएगा आइनिक फॉर्म में समझे कि नहीं यह नहीं समझा है यह और इसको अप्लाई करने से पहले हम प्रिजेंट में जो एलिमेंट प्रेजंट है इनको हम sodium के साथ heat करते हैं ताकि वह कोवलेंट फॉर्म में करने नहीं करने हो जाए और इसको हम sodium एक्स्राक्ट सोडियुम फ्यूजट एक्स्टाक्ट है कि लेंगे लेशन एक्स्टेक्ट एक्स्टेक्ट इस तो कि तो अब मैं आप हमने अभी नाज़ जो टैस्ट पढ़ लिये हैं ड्राई हीटिंग टेस्ट और दूसरा सोडा लाइम टेस्ट इस में क्या होगा और अब एक्षन लिखने है इसकी पहले हम आने को ट्रीट करते हैं यहां से चल रहा है इसका जो टेस्ट टेस्ट वर नाइडोजन यहां से जल रहा है मैंने बड़ा ब्रेक्ट तगाया तो एने सीएन बन गया एने सीएन को एफिशन फिट किया वैसी पूछ लिए अगर नहीं होगा ना तो एएर इसको ऑक्सिलाइज करके क्या मना आदेगी यहां पर भी आरेन की स्टेट है ना तो यह बन गया sodium ferrocinite sodium ferrocinite अब इस sodium ferrocinite के अंदर इस sodium ferrocinite जो बन गया है अब इसके दालेंगे fecl3 fecl3 यह यहां था fecl3 डालेंगे तो यहां से मेलेगा बहुत important शायद मैंने तुम्हें स्थेड्य यहां पर जूं करना है सिर्फ तुमें सिर्फ तुम्हें यहां पर पर ग्रॉस करना है यहां पर प्लस- हां पर या प्लस- । यह पूरा क्या है टऑं कर लेंगे तो क्या सबाएगा ich रफीओ साथ इससे शहरा estoy तीन एन्ने हट गए एक आगया प्लस थी वाला एन्ने फिर एफी कि एफी सी एन्सिक्स नहीं समझाया यह इसको बोल सकते हैं एक एफी प्लस थी वाला है यह जा रहा है कम से कम पिछले 40 साल के नुदर आया यह इसको बोलते हैं प्रेशियन ब्लू इसको बोलते हैं प्रेशियन ब्लू ब्लून प्ल्लस का डेक्शन करते न यह इफी सांद में नहीं करना है तोENTS sẽ लुकर दूज़ाल गेंकिन रहा हगे कि नहीं कि को कि को करा आव कि याद करना तो मैं साथ साथ अब यहां पर प्रॉलम कॉंẹट करेगा दो कि अब प्रवल्लम कॉं कुरेट करेगा अभी पीसे जाएगा एने से एन अब यह इन एफिसे करता है पार देता है फ इसी एन होल स्थार इस ब्लड रेड कलरेशन 2006 में आयटी में बुछा हुगा फ इस सी एंट्री कि ब्लैड रेड कलरेशन तेने ब्लैड कलरेशन आ रही है समझें कि नहीं यहां तक है अगर ब्लड्रेट कलरेशन नहीं आ रही है तो इसका मतलब क्या यह है कि इसको अहे зан जो मूवी दुगर हमें लेते हैं अहां मता हो अगर ब्लडड कलेशन नहीं आ रही है तो उसका मतलब क्या से रे andare है खार वह नसे तो यह एक्षिन थानी है इंपर्टन कुर्शिशन एंशियर्टी का इफ ब्लड रेट कलोरीशन दस नॉट एपिर यह तो इस तब नहीं यहां तक यहां तक समझा गया कि नहीं जल्दी से इसको याद करें मैं सुन रहा हूँ एक मिनट के अंदर याद करना पूरा जल्दी से याद करना है जैसे बुला कि ब्लड रेट कलरेशन कौन देगा यह अब्जेक्टिब भी सौल करना है यूरिया और इसके लावाले लेते हैं नहीं फोर सी एन जल्दी से याद करेंगे विच और निक पाउंड विल गेव ब्लड रेट कलरेशन एन या पैरा एमाइनो बंजीन सेलफोनिक एसिड है कि है सरी सारे थीरक्न गें तुम्हें में इन में से कौन सा इक व्लड रेट कलरेशन देंगा और जल्दी से याद करेंगे विच यृप इए अ यह प्लड जमाट के नीचे क्या लिखाया है उसके सब्सक्राइब है अचाय है इस अच्छे अच्छा अच्छाइब लिए झाल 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 कि याद कर लिए है याद हो गया है पूरा कि नहीं कि एक मिनिट और देदी है वह लेसिंस टेस्ट कर रहे हैं चलो भी कास नेक्स टार्ट कर रहे हैं जल्दी स्याद कर लो कि अॉू ładए कर मिनिkasन कर देदी हैं जल्दी स्याद कर देदी इसे स्टब लो थो भी कर दो कि एक मिनिक सिहा है और उत्याद कर दो